Hello everyone, success to sociology पर आप सभी का स्वागत है। अगर आप इस चैनल से नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और लोगों तक इस चैनल को शेयर कर दीजिए। तो ये Sociology का प्रैक्टिस सेट है। Sociology से संबंधित जो भी एग्ज़ाम है सबके लिए क्लास इम्पॉर्टेंट होने वाली है और इस क्लास से और भी लोगों को जोड़िए। चलिए क्लास को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, आधुनिकीकरण की प्रक्रिया के द्वारा जो सामाजिक परिवर्तन होता है उसमें नवाचारों को तर्कना परकता से अपनाया जाता है, परंपरा विरोधी परिवर्तन है, पश्चिम मूल्यों का अनुसरण है, उपरोक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर क्या होगा इसमें? आधुनिकीकरण की प्रक्रिया के द्वारा जो सामाजिक परिवर्तन होता है उसमें राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, पश्चिम मूल्यों का अनुसरण है। ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑगबर्न के सांस्कृतिक विलंबना के सिद्धांत का तात्पर्य है समाज की तुलना में संस्कृति का पिछड़ना, तकनीकी एवं औद्योगिक विकास की तुलना में सांस्कृतिक मूल्यों का धीमी गति से बदलना, वैज्ञानिक विकास की गति में विलंबन, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसमें राइट आंसर क्या होगा? ऑगबर्न के सांस्कृतिक विलंबना सिद्धांत का क्या तात्पर्य है? राइट आंसर है तकनीकी एवं औद्योगिक विकास की तुलना में सांस्कृतिक मूल्यों का धीमी गति से बदलना। ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरुषती वर्ग लेजर क्लास के लिए सप्रकट उपभोग की अवधारणा का प्रतिपादन किसने किया? Marshall, Gunnar Myrdal, Veblen, Herbert Spencer. Right answer क्या होगा? पुरुषती वर्ग के लिए सप्रकट उपभोग की अवधारणा का प्रतिपादन किसने किया है? राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड गुन्नार मिल्डर ने, थर्स्टीन वेबलेन ने। ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है थर्स्टीन वेबलेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्ल मार्क्स ने सामाजिक परिवर्तन का कौन सा सिद्धांत प्रतिपादित किया है? उद्विकासवादी, प्रसारवादी, प्रकार्यवादी, संरचनावादी। राइट आंसर क्या होगा? कार्ल मार्क्स ने सामाजिक परिवर्तन का कौन सा सिद्धांत दिया है?
राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, उद्विकासवादी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक परिवर्तन में आर्थिक निर्धार निर्धारणवादी की अवधारणा किस विचारक के साथ जुड़ी हुई है? Adam Smith, Marshall, Gunnar Myrdal, Karl Marx. इसमें राइट आंसर क्या होगा? सामाजिक परिवर्तन में आर्थिक निर्धारणवादी की अवधारणा किसने दी है? राइट आंसर होगा option four, Karl Marx. Next question है, भारत में परिवर्तन के प्रौद्योगिकी कारकों से किस प्रकार की गतिशीलता अधिक बढ़ी है? जातिगत, वर्गगत, धर्मगत, राजनीतिक। इसमें राइट आंसर क्या होगा? भारत में परिवर्तन के प्रौद्योगिकी कारकों से किस प्रकार की गतिशीलता अधिक बढ़ी? राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, वर्गगत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नौकरशाही और मैनेजमेंट संबंधों का अभ्युदय किस का, किस प्रकार के समाज में हुआ? परंपरागत, धार्मिक, पूर्व औद्योगिक, प्रौद्योगिकी। इसमें राइट आंसर क्या होगा? नौकरशाही और मैनेजमेंट संबंधों का अभ्युदय किस प्रकार के समाज में हुआ? राइट आंसर है ऑप्शन फोर, प्रौद्योगिकी समाज में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कारक आधुनिक एवं औद्योगिक दृष्टि से विकसित समाजों के लिए सर्वाधिक महत्व है, महत्व का है? शिक्षा, व्यवसायगत अनुभव, धर्म, ए और बी दोनों। इसमें राइट आंसर क्या होगा? कौन सा कारक आधुनिक एवं औद्योगिक दृष्टि से विकसित समाजों के लिए सर्वाधिक महत्व का है? राइट आंसर है ऑप्शन फोर, शिक्षा, व्यवसायगत अनुभव, ये दोनों होंगे ए और बी दोनों। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रौद्योगिकी के विकास के कारण समाज की वर्ग संरचना में बदलाव आया है तथा निम्नलिखित में से अप्रत्याशित आकार में अन्य वर्गों से बड़ा हो गया है। शासक वर्ग, धनाढ्य वर्ग, मध्यम वर्ग, श्रमिक वर्ग। राइट आंसर क्या होगा?
प्रौद्योगिकी के विकास के कारण समाज की वर्ग संरचना में बदलाव आया है, जिसके फलस्वरूप कौन सा ऐसा वर्ग है जो अधिक बड़ा हो गया है, अन्य वर्गों से बड़ा हो गया है? राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, मध्यम वर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक परिवर्तन के जैविकी सिद्धांत का किसने विरोध किया था? Homans, Ogburn, Max Weber, Emile Durkheim. Right answer क्या होगा? सामाजिक परिवर्तन के जैविकी सिद्धांत का किसने विरोध किया? सामाजिक परिवर्तन के जैविकी सिद्धांत का विरोध मैक्स वेबर ने किया है। ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने अपने शोध में पाया कि अपराधियों में भावात्मक स्थिरता एक महत्वपूर्ण प्रभावक रहा है? D Goddard, Burt, Porter Porterfield, Friedlander. Right answer क्या होगा? निम्न में से किसने अपने शोध में यह पाया कि अपराधियों में भावात्मक अस्थिरता एक महत्वपूर्ण प्रभावक रहा है? राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर है option third, Porterfield. Next question है, निम्न में से किस वर्ष भारतीय दंड संहिता के भाग तीन सौ निन्यानवे व पाँच सौ बासठ में बाल अपराधियों को जेल के स्थान पर सुधार गृहों में भेजने का प्रावधान किया गया है? वर्ष उन्नीस सौ साठ, वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस, वर्ष उन्नीस सौ पचास, वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ। इसमें राइट आंसर क्या होगा? निम्न में से किस वर्ष भारतीय दंड संहिता के भाग तीन सौ निन्यानवे व पाँच सौ बासठ में बाल अपराधियों को जेल के स्थान पर सुधार गृहों में भेजने का प्रावधान किया? राइट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट, अठारह सौ साठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाज का सामाजिक वर्गों में विभाजन मुख्य रूप से इसलिए हुआ कि व्यक्ति दूसरों की अपेक्षा उच्च अनुभव करना चाहते हैं। संचार समाजों का संचालन तब तक सहज रूप से नहीं हो सकता जब तक कि कुछ लोग अन्यों से उच्च प्रतिष्ठित न हों। समाज में श्रम विभाजन कुछ व्यक्तियों को अन्यों से अधिक उत्तरदायित्व सौंपता है। उपरोक्त सभी कारण सत्य है। राइट आंसर क्या होगा? समाजों का सामाजिक वर्गों में विभाजन मुख्य रूप से इसलिए हुआ कि, राइट आंसर क्या होगा?
राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, समाज में श्रम विभाजन कुछ व्यक्तियों को अन्यों से अधिक उत्तरदायित्व सौंपता है। ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक वर्ग सामान्यतः निम्नांकित में से कौन सी विशेषता रखता है? आचरणों की एक व्यवस्था, मूल्यों का संचय, एक जीवन पद्धति, उपरोक्त सभी। सामाजिक वर्ग सामान्यतः कौन सी विशेषता रखते हैं? राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर है ऑप्शन फोर, उपरोक्त सभी। आचरणों की एक व्यवस्था, मूल्यों का संचय, एक जीवन पद्धति, उपरोक्त सभी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक वर्ग भारतीय समाज की विशेषता है, उच्च सभी उच्च विशेषीकृत समाजों की विशेषता है, केवल मार्क्सवादी समाज में पाए जाते हैं, औद्योगिकृत समाजों की विशेषता है। राइट आंसर क्या होगा? सामाजिक वर्ग भारतीय समाज की विशेषता है, सभी उच्च विशेषीकृत समाजों की विशेषता है, केवल मार्क्सवादी समाज में पाए जाते हैं, औद्योगिक समाजों की विशेषता है। राइट आंसर क्या होगा? सामाजिक वर्ग ये सभी उच्च विशेषीकृत समाजों की विशेषता है। ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाज वैज्ञानिकों के द्वारा सामाजिक वर्ग निर्धारण के लिए सामान्यतः प्रयुक्त आधार कौन सा है? आय और शैक्षणिक स्तर, आय और व्यवसाय, आय व्यवसाय और शैक्षणिक स्तर, व्यवसाय आय और संभाषण का ढंग। इसमें राइट आंसर क्या होगा? समाज वैज्ञानिकों के द्वारा सामाजिक वर्ग निर्धारण के लिए सामान्यतः कौन से आधार प्रयुक्त किए जाते हैं? सामाजिक वर्ग के निर्धारण के लिए आय, व्यवसाय और शैक्षणिक स्तर ये आधार हैं। ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतवर्ष में सर्वप्रथम किसने भारतीय जनसंख्या में पाए जाने वाले प्रजाति तत्वों के विषय में वैज्ञानिक ढंग से तथ्यों का संकलन किया? Hutton, Guha, Majumdar, Risley. Right answer क्या होगा? भारतवर्ष में सर्वप्रथम किसने भारतीय जनसंख्या में पाए जाने वाले प्रजातीय तत्वों का वैज्ञानिक ढंग से अध्ययन किया है?
राइट आंसर है option four sir Herbert Ridgely ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, races and culture in India पुस्तक के लेखक कौन है? Count Arthur de Gobineau, W Jones, Max Muller, D N Majumdar. Right answer क्या होगा? Races and culture in India इस पुस्तक का लेखक कौन है? राइट आंसर है option four D N Majumdar. Next question है, निम्नांकित में से कौन सा कथन सत्य है? वंशों की उत्पत्ति जातियों से हुई है, जाति व्यवस्था का आधार वर्ण व्यवस्था है, वर्ण और जाति पर्यायवाची है, उपरोक्त में से कोई सत्य नहीं है। इसमें राइट आंसर क्या होगा? कौन सा कथन सत्य है? राइट आंसर क्या है इसमें? राइट आंसर है ऑप्शन फोर, उपरोक्त में से कोई सत्य नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन सा कथन सत्य है? वर्णों के चार प्रकार होते हैं जबकि जातियां असंख्य हैं। वर्णों का निर्धारण व्यवसाय होता है जबकि जात का निर्धारण जन्म से। वर्ण एक खुला वर्ग है जबकि जाति एक बंद वर्ग है। उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। इसमें राइट आंसर क्या होगा? वर्णों के चार प्रकार होते हैं, जातियां असंख्य हैं, ये सही है। वर्णों का निर्धारण व्यवसाय होता है, जात का निर्धारण जन्म से होता है, ये भी सही है। वर्ण एक खुला वर्ग है, जाति एक बंद वर्ग है, ये भी सही है। उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन सी विकृत जात व्यवस्था से संबंधित है? अस्पृश्यता, ऊंच नीच का संस्करण, व्यावसायिक जड़ता, ये सभी। विकृत जाति या अस्पृश्य जाति व्यवस्था से कौन सा संबंधित है? राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर है ऑप्शन फोर, ये सभी। अस्पृश्यता, ऊंच नीच का संस्तरण, व्यावसायिक जड़ता, ये सभी हो जाएंगे। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जाति प्रथा कौन से समाज की विशेषता है? हिंदू समाज, मुस्लिम समाज, ईसाई समाज, ये सभी। इसमें राइट आंसर क्या होगा?
जाति प्रथा कौन से समाज की विशेषता है? जाति प्रथा हिंदू समाज की विशेषता है। ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक भारत में जातिवाद तथा अन्य निबंध caste in modern India and other essays पुस्तक के लेखक कौन है? P N Prabhu, M N Srinivas, G S Ghurye, A R Desai. Right answer क्या होगा? Caste in modern India and other essays, Hindi में आधुनिक भारत में जातिवाद तथा अन्य निबंध, इस पुस्तक के लेखक कौन है? राइट आंसर है option second M N Srinivas. Next question है, हिंदू सोशल ऑर्गेनाइजेशन पुस्तक के लेखक कौन है? P N Prabhu, M N Srinivas, G S Ghurye, A R Desai. Right answer क्या होगा? हिंदू सोशल ऑर्गेनाइजेशन ये बुक किसने लिखी है? हिंदू सोशल ऑर्गेनाइजेशन ये बुक पी एन प्रभु की है। ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विवाह हेतु जीवन साथी की तलाश सफल होती है जब निर्णय विवाह के इच्छुक इच्छुक पुरुष और स्त्री पर छोड़ दिया जाए, पालक तय करते हैं कि उनके बच्चे किसके साथ विवाह करें, विवाह तय करवाने वाले अथवा कंप्यूटर का उपयोग उपयुक्तता निर्धारण के लिए किया जाए, प्रक्रिया संस्कृत द्वारा निर्धारित प्रथाओं और परंपराओं के अनुकूल हो। राइट आंसर क्या होगा? विवाह हेतु जीवन साथी की तलाश सफल होती है जब, इसमें राइट आंसर क्या है? विवाह हेतु जीवन साथी की तलाश सफल होती है जब निर्णय विवाह के इच्छुक पुरुष और स्त्री पर छोड़ दिया जाए। ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन कारणों से आधुनिक भारतीय समाज के कुछ पारंपरिक कार्यों में परिवर्तन हो रहे हैं? औद्योगिकरण, नगरीकरण, सामाजिक विज्ञान, ये सभी। राइट आंसर क्या होगा इसमें? ऐसा कौन सा कारण है जिससे आधुनिक भारतीय समाज के कुछ पारंपरिक कार्यों में परिवर्तन हो रहे हैं? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर, औद्योगिकरण, नगरीकरण, सामाजिक विज्ञान, ये सभी हो जाएंगे। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान भारतीय समाज में निम्नांकित में से परिवर्तन का कौन सा प्रकार प्रचलन में है? बहुपत्नी विवाही परिवार, बहुपति विवाही परिवार, मातृसत्तात्मक परिवार, ये सभी। राइट आंसर क्या है?
वर्तमान भारतीय समाज में निम्नांकित में से परिवर्तन के कौन से प्रकार प्रचलन में है? इसमें राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर है ऑप्शन फोर, ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोक वेज नामक पुस्तक की रचना की है रिवर, शॉपिर, समनर, फॉक्स। इसमें राइट आंसर क्या होगा? फोक वेज नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, ग्राहम समनर के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुस्लिम विवाह क्या है? एक पवित्र संस्कार, एक समझौता, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर क्या होगा? मुस्लिम विवाह क्या है? मुस्लिम विवाह एक समझौता है, ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नातेदारी क्या है? समाज के द्वारा मान्यता प्राप्त संबंध, माने हुए वास्तविक संबंध, केवल वास्तविक रक्त संबंध, वंशावली। इसमें राइट आंसर क्या होगा? नातेदारी क्या है? समाज के द्वारा मान्यता प्राप्त संबंध, ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विवाह संबंधी नातेदारी और रक्त संबंधी नातेदारी किसके अंतर्गत आता है? नातेदारी के प्रकार, नातेदारी की श्रेणियाँ, नातेदारी संज्ञाएं, नातेदारी की रीतियाँ। राइट आंसर क्या होगा? विवाह संबंधी नातेदारी और रक्त संबंधी नातेदारी ये किसके अंतर्गत आता है? राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, नातेदारी के प्रकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्ञान की वह कौन सी शाखा है जिसकी रुचि मुख्यतः धर्म और समाज के बीच घटित अंतःक्रियाओं के अध्ययन में है? इतिहास, मानवशास्त्र, समाजशास्त्र, मनोविज्ञान। राइट आंसर क्या होगा? ज्ञान की वह कौन सी शाखा है जिसकी रुचि मुख्यतः धर्म और समाज के बीच घटित अंतःक्रियाओं के अध्ययन में है? राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, समाजशास्त्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में से किस मामले में विश्व के विविध धर्म बहुतायत में समानता रखते हैं? किसी प्रकार के स्वर्ग और नर्क विषयक विश्वास, किसी अन्य रूप में इस धरती पर पुनः वापसी, अन्य धार्मिक परंपरा की निरंतरता में विश्वास, एक देवत्व में विश्वास। राइट आंसर क्या होगा?
निम्नांकित में से किस मामले में विश्व के विविध धर्म बहुतायत में समानता रखते हैं? राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, किसी प्रकार के स्वर्ग और नर्क विषयक विश्वास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धर्म के सामाजिक मनोवैज्ञानिक प्रकार्यों में निम्नांकित में से कौन कौन से कार्य सम्मिलित हैं? विधि विधान और संस्कारों के माध्यम से जीवन को संगठित करना, विश्व में व्यक्ति का स्थान तथा लक्ष्य निर्धारित करना, मार्गदर्शन, उपरोक्त सभी। इसमें राइट आंसर क्या होगा? धर्म के सामाजिक मनोवैज्ञानिक प्रकार्यों में कौन सा कार्य सम्मिलित है? कौन कौन सा कार्य सम्मिलित है? इसमें राइट आंसर क्या होगा? विधि विधानों और संस्कारों के माध्यम से जीवन को संगठित करना, ये ऑप्शन सही है। विश्व में व्यक्ति का स्थान तथा लक्ष्य निर्धारित करना, ये भी सही है। मार्गदर्शन, ये भी सही है। उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संपूर्ण भारत के लिए किस वर्ष सुधारालय स्कूल अधिनियम बना जिसमें वर्ष उन्नीस सौ अठारह सौ सत्तानवे में संशोधन किया गया था? संपूर्ण भारत के लिए किस वर्ष सुधारालय स्कूल अधिनियम बना जिसमें वर्ष अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में संशोधन किया गया था? अठारह ऑप्शन में अठारह सौ सत्तर ईस्वी, अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी, अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी, अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी। राइट आंसर क्या होगा? सुधारालय स्कूल अधिनियम। संपूर्ण भारत के लिए सुधारालय स्कूल अधिनियम ये अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में बना था और इसमें अठारह सौ सत्तानवे में संशोधन किया गया था। ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस लेखक के द्वारा सहयोग की परिभाषा किसी सामान्य लक्ष्य तक पहुंचाने की लालसा रखने वाले दो या दो से अधिक व्यक्तियों द्वारा सम्मिलित रूप से किए जाने वाले लगातार प्रयास के रूप में दी गई है? मैरी एवं एल्ड्रिच, जेसवर्ट, जोसेफ फिशर, अर्नाल्ड ग्रीन। इसमें राइट आंसर क्या होगा? किस लेखक के द्वारा सहयोग की परिभाषा किसी सामान्य लक्ष्य तक पहुंचने की लालसा रखने वाले दो या दो से अधिक व्यक्तियों के द्वारा सम्मिलित रूप से किए जाने वाले लगातार प्रयास के रूप में की गई है।
सहयोग की यह परिभाषा अर्नाल्ड ग्रीन के द्वारा दी गई है। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन से कारक आत्मसातकरण में सहायक होते हैं? सहिष्णुता, आर्थिक अवसरों की समानता, प्रभावी समूह का लघु समूह के प्रति सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार, उपरोक्त सभी। इसमें राइट आंसर क्या होगा? कौन सा कारक आत्मसातकरण में सहायक होते हैं? राइट आंसर है ऑप्शन फोर उपरोक्त सभी। सहिष्णुता, आर्थिक अवसरों की समानता, प्रभावी समूह का लघु समूह के प्रति सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार, ये सभी आत्मसातकरण में सहायक होते हैं। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिस्पर्धा के विषय में निम्नांकित में से क्या सही है? लक्ष्य की बाह्यता, अचेतन प्रक्रिया, अवैयक्तिक प्रक्रिया, ये सभी। राइट आंसर क्या होगा? प्रतिस्पर्धा के विषय में निम्नांकित में से क्या सही है? राइट आंसर है ये सभी। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन सा संघर्ष का उदाहरण है? युद्ध, गुटीय कला, मुकदमेबाजी, ये सभी। संघर्ष का उदाहरण कौन सा है? राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर है इसका ऑप्शन फोर ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक परिवर्तन की परिभाषा लोगों के कार्य करने की विधियों तथा विचारों में परिवर्तन होने वाले परिवर्तनों के रूप में की जा सकती है, किसकी परिभाषा है? B J Cohen, H D Johnson, Samuel Keining, E Jones. सामाजिक परिवर्तन की परिभाषा, सामाजिक परिवर्तन की परिभाषा किसने दी है? लोगों के कार्य करने की विधियों तथा विचारों में परिवर्तन होने वाले परिवर्तनों के रूप में की जा सकती है। ये परिभाषा किसने दी है? राइट आंसर है option second H D Johnson. Next question है, सामाजिक परिवर्तन को भावनात्मक संस्कृत, आदर्शात्मक संस्कृत, इंद्रियपरक संस्कृत की प्राकल्पना के आधार पर किसने समझाया? Spengler, Toynbee, Sorokin, Max Weber. इसमें राइट आंसर क्या होगा?
सामाजिक परिवर्तन को भावनात्मक संस्कृत, आदर्शात्मक संस्कृत और इंद्रिय परक इंद्रिय परक संस्कृत के रूप में किसने बताया है? राइट आंसर है option option third Pitirim Sorokin. Next question है, सभ्य मनुष्य के उद्विकास में प्राकृतिक प्रवरण निरंतर निर्बल होने वाला एक कारक है, यह कथन किसका है? Morgan, Westermarck, Max Muller, S C Dubey. सभ्य मनुष्य के उद्विकास में प्राकृतिक प्रवरण निरंतर निर्बल होने वाला एक कारक है, ये कथन किसका है? राइट आंसर है option second Westermarck. Next question है, सिविलाइजेशन एंड क्लाइमेट पुस्तक के लेखक कौन है? H T Buckle, Huntington, Sunderlal Bahuguna, A J Butler. इसमें राइट आंसर क्या होगा? सिविलाइजेशन एंड क्लाइमेट पुस्तक के लेखक कौन है? सिविलाइजेशन एंड क्लाइमेट ये पुस्तक एल्सवर्थ हंटिंगटन के द्वारा लिखी गई है। ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इतिहास का भौतिकवादी विश्लेषण किसने प्रस्तुत किया? Max Muller, Veblen, Hegel, Karl Marx. Right answer क्या होगा? इतिहास का भौतिकवादी विश्लेषण किसने प्रस्तुत किया है? इतिहास का भौतिकवादी विश्लेषण कार्ल मार्क्स के द्वारा दिया गया है। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में से किसे जनांकिकी का पिता कहा जाता है? गुइलार्ड को, डार्विन को, बर्कले को, माल्थस को। इसमें राइट आंसर क्या होगा? किसे जनांकिकी का पिता कहा जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन फोर माल्थस को, थॉमस माल्थस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक नियंत्रण क्या है? कानून तोड़ने से रोकना, समूह के सदस्यों द्वारा किस प्रकार का आचरण करना चाहिए इस विषय में सीखे गए अपेक्षित व्यवहारों का योग, वे साधन जिनके द्वारा समूह अपने सदस्यों से पारस्परिक अपेक्षाओं के अनुकूल आचरण करवाता है। बी और सी दोनों। राइट आंसर क्या होगा? सामाजिक नियंत्रण क्या है? इसमें राइट आंसर क्या होगा?
सामाजिक नियंत्रण समूह के सदस्यों द्वारा किस प्रकार का आचरण करना चाहिए, इस विषय में सीखे गए व्यवहारों का योग, वे साधन जिनके द्वारा समूह अपने सदस्यों से पारस्परिक अपेक्षाओं के अनुकूल आचरण करवाता है। ऑप्शन फोर राइट आंसर है, बी और सी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक नियंत्रण किस लिए आवश्यक है? सामाजिक एकता, सामाजिक संगठन, सहयोग, ये सभी। राइट आंसर क्या होगा? सामाजिक नियंत्रण किस लिए आवश्यक है? राइट आंसर है ये सभी। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक नियंत्रण के सही साधन अभिकरण का चुनाव कीजिए। प्रथा, कानून, धर्म, ये सभी। किन कारणों सामाजिक नियंत्रण का कौन सा अभिकरण है? राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर, प्रथा भी है, कानून है, धर्म है, इन सभी के द्वारा सामाजिक नियंत्रण समाज में बना रहता है। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। सामाजिक संस्थाएं उस अपेक्षित व्यवहार को निर्धारित करने में असफल होती हैं जो विशेष सामाजिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए होता है। वे सामाजिक मानदंड निश्चित नहीं करती जो समर्पित भूमिकाओं के लिए उचित व्यवहार निर्धारित करता है। व्यक्तियों को विभिन्न प्रकार की वे भूमिकाएं निभाने के लिए स्वीकृत नहीं देती जो वांछित लक्ष्यों के क्षेत्र के अंतर्गत आती हैं। शनैः शनैः वह स्वतः विकसित होती हैं। राइट आंसर क्या होगा? सामाजिक संस्थाएं उस अपेक्षित व्यवहार को निर्धारित करने में असफल होती हैं जो विशेष सामाजिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए होता है। अगर इस ऑप्शन में सफल होता तो ये ऑप्शन सही हो जाता, ये ऑप्शन गलत है। वे सामाजिक मानदंड निश्चित नहीं करती, तो संस्थाएं सामाजिक मानदंड निश्चित करती हैं, ये ऑप्शन भी गलत है। व्यक्तियों को विभिन्न प्रकार की वे भूमिकाएं निभाना स्वीकृत नहीं देती, तो स्वीकृत देती हैं, ये ऑप्शन भी गलत है। शनैः शनैः वह स्वतः विकसित होती हैं, ये ऑप्शन सही है। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिससे एक ही नातेदारी शब्द एक से अधिक नाते रिश्तेदारों के लिए प्रयोग किया जा सके। निम्नांकित में से बताइए कि अल्फ्रेड क्रोबर ने इस प्रकार की कितनी श्रेणियां दी हैं? आठ, छः, सात, चार।
राइट आंसर क्या होगा? जिससे एक ही नातेदारी शब्द एक से अधिक नाते रिश्तेदारों के लिए प्रयोग किया जा सके। इस प्रकार की अल्फ्रेड क्रोबर ने कितनी श्रेणियां बताई हैं? राइट आंसर है ऑप्शन फोर, ऑप्शन फर्स्ट आठ श्रेणियां बताई हैं। तो आज की क्लास बस यहीं तक। I hope आप सबको यह क्लास पसंद आए। क्लास पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस चैनल से और भी लोग जुड़ें। Thank you.